सुशान सिंग राजपूत को लेकर कई बाते सामने आ रही है जिसमें से एक एहम बात है कि बॉलिवुड ने उनके अगेंस्ट गैंग बना ली थी और उन्हें अकेला छोड़ दिया था और अब वो बात का खुलासा हो चुका है जिस बात में उन्हें सबसे जादा तोड़ा था क्या है वो बात चलिए मैं आपको बताती हूँ सुशान सिंग राजपूत ए लिस्टर आक्टर थे बॉलिवुड के वो कई सूपर हिट फिल्मों में काम कर चुके थे बड़े बड़े डिरेक्टर्स के साथ सुशान सिंग राजपूत ने काफी हिट फिल्में दी थी भले ही वो येश राज हो या फिर करन जोहर हो इनफाक करन जोहर के साथ तो उन्होंने जैकलीन फनांडिस वाली फिल्म ड्राइव की थी इस फिल्म को लेकर सुशान सिंग राजपूत काफी excited थे इस फिल्म में सुशान सिंग राजपूत और जैकलीन के अलावा पंकष ट्रपाटी और बमन इरानी भी इस फिल्म का हिस्सा थे इस फिल्म के release के announcement काफी बार change हुई सबसे पहले इस फिल्म के रिलीज होने का तए किया गया था September 2018 में उसके बाद January में इस फिल्म का एक छोटा सा teaser लाउंच किया गया जिसके तहट बताया गया कि ये फिल्म जल्द ही रिलीज होगी इस फिल्म के रिलीज कई बार आगे बड़ी है फाइनली इस फिल्म के रिलीज देट तए की गई 28 जून 2019 सुशान सिंग राजपूत अपनी फिल्म के लिए काफी excited थे और उन्हें अपनी इस फिल्म के रिलीज का इंतजार था लेकिन end moment पर इस फिल्म के रिलीज में एक बार फिर से बदलाव किये गए और decision लिया गया कि इस फिल्म को अब फिल्म के रिलीज ही नहीं किया जाएगा बलकि अब इस फिल्म को direct Netflix पर रिलीज किया जाएगा और सबसे बड़ी बात तो ये कि सुशान सिंग राजपूत जो फिल्म के रिलीज का इंतजार कर रहे थे उन्हें उमीद थीर कि इस फिल्म को थेटर में रिलीज किया जाएगा उस फिल्म को OTT प्लाटफॉर्म पर रिलीज करने का जब decision लिया गया तब सुशान सिंग राजपूत को बताया तक नहीं गया इन फैक्ट ऐसी भी खबरे हैं कि सुशान सिंग राजपूत ने करन के decision को लेने के बाद उन्हें कहीं बार call करके पूछने की कोशिश की कि इस तरह का decision क्यू लिया गया क्यू ड्राइफ फिल्म को थेटर में नहीं release करके OTT प्लाटफॉर्म पर direct release किया जा रहा है लेकिन तब करन जोहर ने सुशान सिंग राजपूत के calls ही नहीं उठाए यानि कि सुशान जिस फिल्म में काम कर रहे थे उस फिल्म को कब और कहा release किया जा रहा है उसके बारे में उन्हें खबर ही नहीं थी और जब उन्होंने पूछने की कोशिश की तो उनके calls ही receive नहीं हुए कहा जाता है कि यही वो time था जिसने सुशान सिंग राजपूत को सबसे जादा तोड़ दिया था इस बात का confirmation इस चीज से हो जाता है कि जून में जब यह फिल्म release नहीं हुई तो इसके बाद से ही सुशान सिंग राजपूत को depression जैसा होने लगा और तब ही उन्हें एक depression का attack भी आया जिसके चलते हैं उन्होंने मुंबाई के famous psychiatrist को दिखाया जो की काफे celebrities को देखते हैं और खबरे ये आई है कि अगस्त के महीने में एक नहीं दो नहीं बलकि चार-चार बार सुशान सिंग राजपूत में उस psychiatrist को consult किया था वो चार बार तब डॉक्टर के पास गए थे इन फैक्ट डॉक्टर से बातचीत को लेकर भी एक report ये सामने आई है कि तब सुशान सिंग राजपूत डॉक्टर से कुछ बात share करना चाह रहे थे लेकिन वो बात share नहीं कर पाए क्योंकि हर बार जब भी वो डॉक्टर के पास जाते थे तब या तो उनके साथ रिया हुआ करती थी या फिर कभी का बार उनके जो creative manager है सिद्धान्त पिठानी वो उनके साथ हुआ करते थे और सुशान सिंग राजपूत उनके सामने अपनी ये सही बात डॉक्टर से discuss नहीं कर पाए थे लेकिन इस बात की खबर आई है कि जब drive film की release को OTT platform के लिए finalize किया गया था तब ही सुशान सिंग राजपूत बहुत ज़ादा तूट गए थे संभाल नहीं पाए थे अपने आपको उन्हें depression का attack आया था और अगस्त 2019 में 4 बार वो अपने psychiatrist के पास गए थे तो ये एक और incident है जो सुशान सिंग राजपूत की उस कड़ी में जुड़ जाता है कि किस तरह से इस industry ने पीछे पढ़कर इन्हें प्रवोक किया ऐसा कदम उठाने के लिए एक के बाद एक उन्हें नीचे गिराने की तैयारी कुछ इस तरीके से की गई थी